इक्विटी मार्केट में सभी इन्वेस्टर का पर्पस होता है पैसा कमाना। क्योंकि हम पैसा कमाना चाहते हैं, हम कोई ना कोई पोजीशन या कोई भी ट्रेड लेते हैं। जब भी हमारी ट्रेड हमारे अगेंस्ट जाती है, मतलब हमारा पर्पस था पैसा कमाना और बाय चांस भी वो लॉस में जाना स्टार्ट होती है, हम कुछ ना कुछ होपिंग गेम स्टार्ट करते हैं। कई बार हम होपिंग गेम को स्टार्ट करने के लिए कोई सी भी तो स्ट्रैटेजी अननेसेसरी अप्लाई करने की कोशिश करते हैं ताकि एटलीस्ट हमारे मन में तसल्ली रहे कि अभी भी मैं प्रॉफिट में आ सकता हूं। एक एग्जाम्पल से कनेक्ट करूं, ढाई दिन का फंडा। मैंने कई बार देखा है कि आप में से कुछ लोग बोलते हो कि अनंत आप अप्लाई करते हो ढाई दिन का फंडा तो अप्लाई हो जाता है, हम अप्लाई करते तो कई बार अप्लाई होता है, कई बार नहीं होता। मैं सिर्फ इतना सा चीज पूछूंगा, क्या आपने जस्ट बिकॉज आपकी कोई पोजीशन थी इसीलिए अननेसेसरी ढाई दिन का फंडा अप्लाई करने की कोशिश करी थी, या फिर आपने जेन्युइनली प्रायर ट्रेंड को चेक किया था, प्राइस एक्शन को प्रॉपरली चेक किया था? अगर आपने सारी चीजें प्रॉपरली चेक करके ढाई दिन का फंडा यूज किया होगा तो आपका रिस्क टू रिवॉर्ड और सक्सेस का रेशियो काफी अच्छा होने वाला है। वरना आपने जस्ट अपनी फंसी हुई पोजीशन में खुद को तसल्ली देने के लिए ढाई दिन का फंडा अननेसेसरी अप्लाई कर दिया, उसका मैं कुछ भी नहीं कह सकता। और ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है ढाई दिन का फंडा। इसके अलावा जितनी भी स्ट्रैटेजी होती है ना, जब भी कोई हमारी पोजीशन हमारे अगेंस्ट में जाती है, खुद को होपिंग गेम चलाने के लिए हम कुछ भी तो स्ट्रैटेजी अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। ऐसा काम मत करिए। मेरा नाम है anant ladha, C F A, C A, C F P, L L B. चलिए शुरू करते हैं अनंत का फंडा का पहला पार्ट, जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स पे नजर डालते हैं। Sensex 0.57% negative, Nifty 0.60% negative, bank Nifty 0.28% negative. Bank Nifty strongly held किया। सेंसेक्स और Nifty की बात करें ना, आज के दिन थोड़ा सा डिफिकल्ट था एटलीस्ट इंडेक्स के प्लेयर के लिए, क्योंकि बोथ साइड हमें बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिली। पर अभी तक भी मार्केट ने 17,200 को 3 से 4 बार सस्टेन कर लिया है। अब 17,200 वीक सपोर्ट होने वाला है। उसी के साथ साथ मिड कैप इंडेक्स की बात करें, 0.58% नेगेटिव रहा। एडवांस रेशियो की बात करें तो 740 शेयर एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट 1100 शेयर डिक्लाइन हुए। पुअर एडवांस रेशियो हम बोल सकते हैं। सेक्टर्स में ऑटो और हेल्थ केयर सिर्फ दो ही सेक्टर थे जो न्यूट्रल से या फिर स्लाइटली पॉजिटिव थे। इसके अलावा private bank, consumption, consumer durable और फार्मा फिर भी ठीक थे। मैं ये नहीं कह रहा पॉजिटिव थे, पर फिर भी स्ट्रांगली हेल्प कर रहे थे। जिन सेक्टर की सबसे ज्यादा पिटाई हुई उसमें सबसे आगे था realty, media, PSU bank, metal, PSC के साथ साथ आईटी। रियलिटी को करेक्ट होते हुए ऑलमोस्ट ढाई दिन हो चुके हैं और काफी करेक्ट हो भी चुके हैं। रियलिटी के काफी सारे स्टॉक सपोर्ट पे है। अगर इन्हें पहला बाउंस देना है तो पहले बाउंस के जोन के बहुत क्लोज जाते जा रहे हैं। अगर हम यूएस फ्यूचर्स की बात करें तो न्यूट्रल से हम कंप्लीटली बोल सकते हैं। विक्स 17.21 पे काफी कंफर्टेबल है। Nifty के मोमेंटम के ऊपर नजर डाले तो आज की ओपनिंग हुई थी 17,323 की, जहां कल क्लोज हुआ था वहीं पे आज के दिन ओपन हुआ। आज के दिन मार्केट पहले डिप लगाता है, नीचे की थोड़ी सी यात्रा करता है, फिर बाउंस देता है और सबको लगता है कि वापस से हम ब्रेकआउट दे सकते हैं, पर वापस से 17,351 का हाई बनाता है और वापस से पलट के अपने लो के आसपास चले जाता है। आज की क्लोजिंग होती है 17,220।
21 की। न्यूट्रल सी रेदर पुअर क्लोजिंग बोल सकते हैं। साथ ही साथ अगर इंपॉर्टेंट अपडेट की बात करें, एसबीआई ने रेस कर लिया है 3974 करोड़, जो मेनली बाजल थ्री के रिक्वायरमेंट के लिए काम आएगा। ये कंप्लायंस की रिक्वायरमेंट होती है, कैपेट रेशियो होता है जिसको मेंटेन करने के लिए एसबीआई ने ये फंड रेस किया है। उसी के साथ साथ टाटा मोटर्स ने एक डील करी है बंधन बैंक के साथ, जहां पे जितने भी रिटेल पैसेंजर व्हीकल्स के लोन्स होंगे उसकी इंटरेस्ट रेट फाइनल हुई है 7.25%, रीजनेबल है अभी भी काफी। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है एफआईआईज एंड डीआईआईज एक्शन। फोर्टीन ऑफ दिसंबर को एफआईआईज ने 763 करोड़ की नेट सेल करी थी और डीआईएस ने 425 करोड़ की परचेस करी थी। एफआईएस का फिगर जो हमें नेट का दिख रहा है, धीरे धीरे स्पेशली आफ्टर 15 इसके फिगर का क्वांटम कम होना जरूरी हो जाता है। ओवरऑल फ्यूचर एंड ऑप्शंस की पोजीशंस की बात करें, वहां पे भी एफआईएस कंप्लीटली अपनी पोजीशन को धीरे धीरे कंट्रोल में करते जा रहे हैं। न्यूट्रल सी पोजीशन आज के दिन मेंटेन है। कल के दिन कुछ नए शॉर्ट्स बनाए हैं एफआईएस ने, पर ओवरऑल बेसिस पे बात करें, देखिए एक दिन के शॉर्ट बनाने के बेसिस पे हम डिसीजन नहीं ले सकते। स्टॉक फ्यूचर्स या फिर इंडेक्स फ्यूचर्स को अगर हम ओवरऑल बेसिस पे बात करें, वहां पे न्यूट्रल पोजीशंस एफआईआईज बनाए हुए हैं। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी। सबसे पहली क्वेरी बहुत इंटरेस्टिंग क्वेरी है और मैं तो इसके लिए सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। दूध का जला छाछ को भी फूक फूक के पीते हैं और इक्विटी शेयर मार्केट में ये एक्चुअली अच्छी बात है कि आप अपने आप पहले से कॉशियस हो जाते हो। क्वेरी ये है, जिस तरीके से BSE रिसेंटली परफॉर्म कर रहा है, क्या ये वापस से आईआरसीटीसी के जैसे क्लाइमेक्स टॉप की तरफ जा सकता है? क्या इसकी पॉसिबिलिटी है? बिल्कुल है, पर अभी तक उस पॉसिबिलिटी के हमें साइन नहीं दिखे। साइन मिलेंगे तो मैं आपको हिंट करने की कोशिश करूंगा, पर हां अभी भी BSE अपने एक अच्छे बाइंग जोन से काफी ऊपर है। अननेसेसरी उड़ते तीर हमने लिया तो चीजें बैकफायर हो सकती है। पहला मेजर सपोर्ट जो BSE का आता है वो आता है 2050 का। जी हां दोस्तों, उसके ऊपर हम कहीं पे भी बाय करते हैं तो काफी रिस्की जोन हमारे लिए होने वाला है। अब बात कर लेते हैं आईपीओ के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं HP adhesive के आईपीओ के बारे में। क्यूआईबी एनआईए लास्ट डे पे ही पता चलेगा। रिटेल कैटेगरी 18 टाइम से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो चुकी है। अगर मेरे पर्सनल फाइनल डिसीजन की बात करें ना, जैसा कि मैंने इंट्रो के वीडियो में भी बात करी थी, मैं इसमें अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम से एक एक लॉट में रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करूंगा। वैसे भी रिटेल कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन मिलना बहुत डिफिकल्ट होगा, पर बाकी सभी आईपीओ से ये कंपैरेटिवली रिस्की होने वाला है क्योंकि ट्रेड टू ट्रेड सेगमेंट है। इसमें यह प्रेडिक्ट कर पाना कि कितना लिस्टिंग गेन होगा काफी डिफिकल्ट हो सकता है। और वैसे अगर हमारे पास लिमिटेड कैपिटल है तो मैं अगर आपकी जगह होता तो इस आईपीओ को आराम से अवॉइड भी कर देता। काफी बेटर चॉइसेस हमारे पास अवेलेबल है। नेक्स्ट बात करते हैं मेड प्लस के आईपीओ के बारे में। क्यूआईबी 100 टाइम से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब, इसीलिए मुझे ये आईपीओ कंपैरेटिवली अच्छा लग रहा था। एनआईए कैटेगरी की बात करें तो 85 टाइम का ओवर सब्सक्रिप्शन है। रिटेल कैटेगरी में 5 टाइम का ओवर सब्सक्रिप्शन है। ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं 4.81 एप्लीकेशन के अगेंस्ट में एक अलॉटमेंट हमें मिलने वाला है।
फाइनली बात करते हैं डेटा पैटर्न्स के आईपीओ की, जो इस वीक का one of the best IPO है। क्यूआईबी एनआईआई लास्ट डे पे पता चलेगा। रिटेल कैटेगरी ऑलरेडी 12 टाइम से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो चुकी है। अगर हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो इस आईपीओ में ऑलमोस्ट 80% के ऊपर का कंसिस्टेंटली चल रहा है। मैं पर्सनली अप्लाई करने वाला हूं एचएनआई कैटेगरी में एटलीस्ट इस आईपीओ में। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है स्टॉक्स इन फोकस। सबसे पहला स्टॉक इन फोकस होने वाला है Sona BLW. देखिए 780 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर कल की बात करें, अगर ये कभी भी 800 को क्रॉस करता है, 810, उसके बाद 825 तक के लेवल इसके लिए ओपन हो जाएंगे। आप टिकट ऐप पे चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक जो मैंने स्पेशली आपको कल सिर्फ एक स्टॉक आज के लिए नोटिस में रखने के लिए बोला था, नाम है Paytm. परफेक्टली जो हमने एक्सपेक्ट किया था कि 1300 के आसपास 1350 मैक्सिमम बेस्ट एरिया होता है जहां पे हम ऐड कर सकते हैं। आज पता है एंकर बुक खुलेगी, पर एंकर बुक खुलने के बाद हर कोई ये सोचेगा कि यहां पे तो ये करेक्ट होगा, और हमें जो अनएक्सपेक्टेड है वो सोचना जरूरी है, बिकॉज 3 दिन से ये स्टॉक ऑलरेडी टूट रहा था। पीछे की कहानी को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। टूट क्यों रहा था? बिकॉज एंकर बुक खुलने वाली थी, इसका डर था। आज के दिन मैंने पर्सनली भी, वैसे तो आपको कल डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया था, उसके बावजूद भी 1310 से 20 के बीच में ऐड किया, पर जैसे ही 1420 जो आज का हम कह सकते हैं पहले 5 मिनट का हाई था, उसके आसपास क्या वहां पे मैंने प्रॉफिट बुकिंग भी कर ली थी। अभी भी बात करें तो अभी भी अट्रैक्टिव रह सकता है, स्पेशली अगर 1350 के नीचे नीचे कभी भी मिले, अभी भी सेफ जोन पे ये हो जाएगा। अब इंपॉर्टेंट इसके लिए होगा 1290 का सपोर्ट, उसको हमेशा सस्टेन करना Paytm को इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर ये स्ट्रैटेजी अच्छी लगी तो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, ताकि मुझे भी उत्साह बना रहे कि आप सभी को इसमें मजा आ रहा है। जो हमारी स्ट्रैटेजी होती है, मैं ये नहीं कह रहा कि सारी की सारी कन्वेंशनल है, बल्कि मुझे तो नॉन कन्वेंशनल स्ट्रैटेजीज में बहुत मजा आता है। पर I am very sure non conventional strategy हो या फिर कन्वेंशनल, इंपॉर्टेंट आपके लिए और हमारे लिए यह है कि जब हम उस स्ट्रैटेजी को अप्लाई करते हैं हमारे सक्सेस का रेशियो कैसा होने वाला है। अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स आपको मिल जाएंगे, वरना लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन मेंबरशिप पे कंसिडर कर सकते हैं। मेंबरशिप दो जगह अवेलेबल है, यूट्यूब पे ज्वाइन बटन अवेलेबल है सब्सक्राइब के पास में, सब्सक्राइब आई होप आपने हिट कर दिया होगा, वरना आप मोबाइल ऐप पे भी जाके मेंबरशिप ले सकते हैं जहां पे आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलने वाला है। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है general market trend. General market trend up trend में है। Number of volume distribution days का काउंट 2 है। आज का दिन वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डे नहीं है क्योंकि आज के volume as compare to yesterday कम थे। चलते हैं फाइनल सेक्शन पे जिसका नाम है expectations from tomorrow's market. Call का highest open interest 18,000, second highest open interest 17,500 and third highest open interest 17,400 पे। मेजर रेजिस्टेंस अभी भी 17,500 का होने वाला है। सपोर्ट की बात करें तो पुट का highest open interest 17,000, second highest open interest 16,000 and third highest open interest 500 मेजर सपोर्ट इस वीक के स्टार्टिंग पे ही आपकी हमारी बात हुई थी कि 17,200 का मेजर सपोर्ट है। पूरे वीक मार्केट ने 17,200 की रिस्पेक्ट करी, पर अब वहां पे जाते हुए मार्केट को तीन बार से ज्यादा हो चुका है। नेक्स्ट टाइम ये सपोर्ट वीक हो जाएगा और मेजर सपोर्ट हमें मिलेगा 17,050 के आसपास का। कल के दिन वीकली एक्सपायरी है तो पुट कॉल रेशियो पे हम ज्यादा ध्यान नहीं देंगे, पर अभी पुट कॉल रेशियो ऑलरेडी 0.80 के नीचे जा चुका है, जो काफी ज्यादा ओवरसोल्ड हम कह सकते हैं। ओवरऑल मार्केट की बात करें, अगर मार्केट में कल के दिन फर्स्ट हाफ में डिप मिलता है तो कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स पे हमारी रडार हो सकती है। कुछ एग्जाम्पल की बात करूं, आईएक्स इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास है। क्लीन साइंस धीरे धीरे अपने ब्रेकआउट जोन को पूरा रिटेस्ट करके अपने सपोर्ट के पास जा रहे हैं। ऐसे कुछ स्टॉक्स को धीरे धीरे हम नोटिस में रख सकते हैं। जिस पुट कॉल रेशियो में हम जा चुके हैं, क्या यहाँ पे मार्केट में थोड़ा और डिप नहीं आ सकता? कल फर्स्ट हाफ में आ सकता है, पर उसके बाद स्पेशली दो बजे बाद मैं पर्सनली बहुत ज्यादा शॉर्टिंग की या नेगेटिव साइड में नहीं बैठूंगा। अगर मुझे एक्यूमुलेट करना है तो मैं धीरे धीरे एक्यूमुलेट करना स्टार्ट करूंगा। स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन अभी भी पूरा मिलने वाला है। कल हो सकता है एक्सपायरी की वजह से थोड़ा सा कम मिले, पर वापस से फ्राइडे से मंडे से आपको स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन पूरा मिलने की पूरी पूरी उम्मीद बनी हुई है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। Happy learning and I will see you very soon. उसी के साथ साथ इंस्टाग्राम पे आई होप आपने मुझे फॉलो कर लिया होगा, क्योंकि वहां पे बहुत सारा इंटरेस्टिंग कंटेंट आता जा रहा है और वो कंटेंट की क्वांटिटी भी बढ़ती जाएगी। Happy learning.